जय श्री राम दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Sudha dairy media में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि गाय जब बच्चा देती है तो बच्चा देने के बाद उसको बच्चा देने से लेकर और बच्चा देने के बाद उसको पीक पर आने तक कैसे कैसे मैनेजमेंट किया जाता है, इसके ऊपर वीडियो है। क्या क्या देख रेख करना चाहिए, बच्चा गाय देती है उसके तुरंत बाद क्या देना चाहिए, बच्चा देने के समय जब गाय पीरे में आए, बच्चा देने वाला कंडीशन आए, उस समय गाय को क्या देना चाहिए, ये टोटल विषय पर बात करूंगा। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं और आपको टोटल एक एक चीजें बताते हैं और कौन सी गाय बच्चा दी है आपको दिखा। तो दोस्तों पहले नंबर आपको बता दूं कि यही गाय हमारी बच्चा दी है, एक ये वाली है और दूसरा नंबर ये वाली है। ये दोनों गाय हमारी ब्लैक वाली और ये वाली बच्चा दी है। अब गाय बच्चा देने के समय में दोस्तों, जैसे गाय बच्चा देने के एक समय आए, जिस समय पीरा में गाय आए, दर्द आए शरीर में, उसके पेट में, अब बच्चा देने का पोजीशन लगे आपको, तो उस समय क्या देना है। तो दोस्तों सबसे पहले गाय को कम से कम आधे किलो गुड़ उस समय में जब बच्चा देने का समय हो, हम बिहार के लिए बात करते हैं, दूसरे राज्य के लिए नहीं है वीडियो, बिहार यूपी के खास तौर पर जो देसी तरीके पर काम करते हैं उस टाइप के लिए है। आधे किलो गुड़ और लगभग उसमें 100 ग्राम जैसा सरसों का तेल डाल देते हैं। दोस्तों गुड़ डालने से और सरसों का तेल डालने का मतलब क्या है, तो दोस्तों सबसे पहला नंबर सरसों का तेल जो दिया जाता है उस समय चिकनापन के लिए जब दिया जाता है तो बच्चा आसानी से स्मूथ से स्लिप करके बाहर आता है। और गुड़ देने का मतलब क्या होता है कि गुड़ जब देते हैं, दर्द में गाय हो और गुड़ देते हैं तो आपकी गाय का दर्द ज्यादा और बढ़ता है, और जब दर्द बढ़ेगा तो जल्दी से बच्चा देगी और प्लेसेंटा भी जल्दी बाहर आने का मतलब ज्यादातर चांस रहता है। और गुड़ तेल के साथ साथ दोस्तों अगर अपने पास अवेलेबल हो तो जेल कैल्शियम एक पिला देना चाहिए, ताकि गाय का इम्यूनिटी, कितनी भी तंदुरुस्त गाय हो उसका इम्यूनिटी अंदर से हमको नहीं पता रहता है कि कैसा है कैसा नहीं, तो एक जेल दे देने से अंदर का इम्यूनिटी बन जाता है और गाय एकदम मजबूत हो जाती है उस समय। तो इतना चीज बच्चा देने के समय में है दोस्तों। बच्चा देने के बाद बच्चे को अच्छे से देख ले कि पैर कैसे आ रहा है, कंडीशन क्या है, अगर सही है तो सही है, नहीं सही है तो डॉक्टर से सलाह ले ले तुरंत, और सही है तो बच्चा दे देगी आसानी से। बच्चा देने के तुरंत बाद दोस्तों देसी तरीके में हम लोग गांव में बांस का पत्ता देते हैं, थोड़ा सूखा भूसा डाल के उसके अंदर लोग महुआ भी देते हैं, धान भी देते हैं, जौ भी देते हैं, अलग अलग सभी का चीज है, ये देसी तरीका है। लेकिन इसके बावजूद हम क्या देते हैं दोस्तों, अपनी गाय को बच्चा देने के तुरंत बाद लगभग आधा किलो गुड़ और आधा किलो गुड़ में कच्चा साबूदाना हम आधे किलो महीन वाला कच्चा साबूदाना लेके ऐसे सान देते हैं, मिक्स कर देते हैं और कच्चा साबूदाना मिक्स करके उसको खिलाया जाता है। और उसके अंदर हम लोग एक नेचुरल कंपनी का इनभोलिन आता है, जैसे यूट्रस के लिए कोई भी दवा आता है उस टाइप का इनभोलिन आता है यूट्रस के लिए, नेचुरल कंपनी का होता है, हमारे यहाँ सबसे बढ़िया रिजल्ट उसका है। तो इनभोलिन उसको लगभग उसके अंदर 250 ग्राम डाल के, 250 ml डाल के और उसको उसी गुड़ और साबूदाना में दे दीजिए। वो तुरंत बच्चा दिया हुआ रहेगी, उस समय खा जाएगी और साथ साथ में उसको भी पी जाएगी। इतना देने के बाद दोस्तों गाय को आप 2 से 2.5 घंटा राह देखिए, वो जेर तुरंत बाहर निकालेगी, जो प्लेसेंटा बोलते हैं। नहीं निकाली तो अपने को राह देखना है, लेकिन उसको तुरंत फिर से 250 ग्राम गुड़ देके और उसको लगभग 5-6 लीटर पानी हल्का गर्म करके और उसमें नमक हल्का डाल के 50 ग्राम 250 ग्राम गुड़ और उसके अंदर फिर से 100-200 ग्राम इनभोलिन डाल के पिलाया जाए तो क्या होगा कि 4 से 5 घंटे के अंदर इतना के बाद तुरंत जेर गिर जाएगा। अगर 2 घंटे पर नहीं गिरा है, एक बार और ये दे देते हैं, नहीं गिरा तब लगभग गिर जाता है। 99% हमारे फार्म पर जेर गिर ही जाता है इतना देने के बाद, लेकिन नहीं गिरा रहता है उस समय में। जैसे कि हमारी गाय एक है, उसको बच्चा देने के बाद उसने जेर नहीं गिराया था तो उसको हमने इनभोलिन 2 पिलाया। ये सब दे लेने के बाद दोस्तों जेर तो गिर ही जाएगा। जब इतना देने के बाद भी अगर जेर नहीं गिरता है तो कारण क्या होता है कि ट्रांजेक्शन समय में हम अच्छे से उसका केयर नहीं किए रहते हैं, तो ऐसा समस्या आ जाता है कभी कभी। और जब ऐसा समस्या आ जाए तो घबराना नहीं है, हाथ से कभी भी जेर निकलवाना नहीं है। हाथ से जेर आप भूल के भी मत निकलवाइएगा, नहीं तो हमारे पास ऐसा केसेस बहुत आता रहता है। लोग फोन करते हैं कि भैया जेर अटक गया था और डॉक्टर ने निकाल दिया, अब हमारी गाय दूध पे नहीं आ रही है, ऐसा है वैसा है। तो ये सब चीजें से बचना है। जेर निकालने का मतलब कि आपकी गाय का पूरा पीक बिगड़ जाएगा और आपकी गाय कभी भी, मेरे को नहीं लगता है कि सही सलामत आपके पीक पर आएगी, दूध पे आएगी। तो प्लेसेंटा को हाथ से निकालने की जरूरत नहीं है, उसको जो है निकलने देना है अपने आप। अगर नहीं निकला तो उसको इंतजार करना है। अब ये हमारी दोनों गाय गाभिन है, लगभग 10 दिन के अंदर बच्चा देने वाली बुढ़ी घर वाली गाय है, जो कि अब की बार 9वां बार बच्चा दे रही है और ये तीसरा बार वाली है, बच्चा दे रही है। दोनों गाय बच्चा देने के कगार पर है। ये थोड़ा जल्दी ही बच्चा देगी क्योंकि इसका देखिए, इसको बंसा बोलते हैं, ढीला हो गया है, थन पे भी रस आ गया है, तो इसका उम्मीद है कि जल्दी बच्चा देगी। लेकिन बुढ़ी गाय अभी लगभग 10 दिन लेकर जाएगी, 8 से 10 दिन ले जाएगी। अगर 8 से 10 दिन नहीं ले जाती है तो गाय दुबली पतली ही रह जाएगी और लगभग 4-5 दिन से गाय अच्छे से खा नहीं रही है, तो थोड़ा सा गाय को समस्या है, लेकिन गाय स्वस्थ है, ठीक है। उम्र भी ज़्यादा हो चुका है, दांत का कमी है, दांत मुंह में है नहीं गाय का, सब टूट गया है दांत, 2-3 ही दांत बचा हुआ है, तो समस्या तो है ही, बुढ़ा हो जाने पर वही हाल है। इसको ज़्यादातर हम लोग हरा चारा खिलाने का कोशिश करते हैं, लेकिन ये ज़्यादा भूसा ही खाती है और चोकर, जितना हो सके इसको फुला के खिलाया जाता है। तो दोस्तों बात कर रहे थे जेर नहीं निकलता है तो घबराना नहीं है। आपको क्या करना है आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो है इनभोलिन कैसा आता है। हमारे यहाँ देखिए स्टॉक में हम लोग सभी चीज रखते हैं, कभी भी कोई इमरजेंसी लग जाए तो सभी इंजेक्शन, दवा, गोली सब हम रखते हैं।
ऐसा नहीं है कि कोई दवा नहीं है, जैसे इमरजेंसी ट्रीटमेंट सब रखा हुआ है। कभी भी रात को अपने को डॉक्टर आए, सब चीज़ है अपने पास, कितना भी ज़्यादा दर्द हो, कितना भी कोई प्रॉब्लम हो, तो सब कुछ का निवारण हम लोग रखे हैं। विटामिन भी है, सब कुछ है, अंदर में जेल कैल्शियम भी पड़ा रहता है, कीड़े का दवा भी अवेलेबल रहता है हमेशा। अब इनभोलिन की बात कर रहा था तो यही नेचुरल कंपनी का इनभोलिन है। ये देखिए इनभोलिन, इसका ऐसा बोतल आता है। यही इनभोलिन अपने को जब गाय बच्चा दे दे, अब जेर नहीं गिरा जैसे फंस जाए, तो हमारी एक गाय को ऐसा हुआ है तो ये एक पड़ा हुआ है, देखिए एक यहाँ पर फेंका हुआ है, ये पूरा कर दिए। देने का मात्रा शुरू में आपको बता दिया मैंने कि 250 ग्राम बच्चा देने के तुरंत बाद, फिर 2 घंटे 2.5 घंटे के बाद नहीं गिराती है तो 200-250 ग्राम दीजिए। बहुत लोग बताते हैं 100-100 ग्राम ही देना चाहिए एक बार ही 250 ग्राम, लेकिन मैं बोलता हूँ बड़ा जानवर है, हम ट्राई किए हैं, 100 ग्राम नहीं काम करता है तो हम 200 से 250 ग्राम 2 बार दे देते हैं तो तुरंत काम करता है। और उसके बाद उस गाय को सुबह शाम लगातार 2 बोतल, मतलब 2 लीटर का बोतल, 1-1 लीटर जो है 2 बोतल अपने को 100-100 ग्राम दोनों टाइम पिला देना है। लगभग 7-8 दिन चलेगा, क्योंकि 250-250 ग्राम 2 दिन दे देंगे तो 7 से 8 दिन चलेगा। आपको लगातार चलाना है, गैप नहीं करना है और थोड़ा भी नहीं घबराना है। गाय थोड़ा भी खाना बंद नहीं करेगी, 2-4 दिन थोड़ा कम खाएगी, लेकिन जब जेर साफ हो जाएगा तो आराम से खाने लगेगी, हाथ नहीं लगवाना है। ये हमारा ट्राई किया हुआ है, लगभग 4 से 5 ऐसी पशु हुई जो बच्चा देने के बाद जेर नहीं गिराया और बहुत दिनों तक ऐसा चला, 8-8 दिन 10-10 दिन। तो हमने 7 दिन 8 दिन चलता है तो उस समय में यही करते हैं कि उसको हम छोड़ देते हैं और दवा चला देते हैं। दवा चलाने के बाद हमारी गाय सही हो जाती है और अपने आप जेर गिरा देती है। थोड़ा बहुत उसका बुखार चेक करते रहना है। बुखार जब चेक करते रहते हैं तो पता चलता है अपने को कि हाँ बुखार है कि नहीं है, तो सही से अपने ट्रीटमेंट उसका कर लेते हैं और ध्यान रख लेते हैं। दोस्तों ये सब चीज़ें ध्यान देने वाली चीज़ है। बच्चा देने के बाद पिक तक का, और बच्चा देने के बाद का बात आ गया पिक पर आने तक का। दोस्तों लगभग 5 दिन हमें हल्दी गुड़ रोज उसको सुबह में पिलाना है। आधे किलो गुड़, 100 ग्राम हल्दी घोल बना के और उसको लगातार पिलाना है 5 दिन। उसके बाद से खाने में उसको सूखा भूसा और कम पानी पिलाना है, लेकिन खाना में ज़्यादातर डालना है। और 4 बजे शाम के बाद पानी कम पिलाना है 5 दिन। सुबह से लेकर दोपहर शाम तक 4 बजे तक खूब बढ़िया से, मौसम अभी गर्मी का है तो अभी तो 6 बजे तक भी पिला सकते हैं। पानी रोकने का मतलब क्या होता है, रात में थन पे आ जाता है, थोड़ा सा अंदर का यूट्रस सब गीला, मतलब बच्चा दिया हुआ रहता है तो इधर उधर रहता है, तो इधर उधर ना हो जाए इसलिए डॉक्टर राय देते हैं कि पानी कम पिलाइए। तो पानी कम पिलाना है, लेकिन दिन भर ज्यादातर पानी देना है। दिन भर कोई दिक्कत नहीं होता है, थोड़ा सा थन पे पानी आए तो कोई दिक्कत नहीं होता है, इससे घबराने वाला चीज नहीं है। थन पर पानी आए तो एविल देकर ठीक हो जाता है। अब दोस्तों सारा चीज करने के बाद गाय जब जेर गिराती है सब कुछ हो जाता है। गाय का 5 दिन का ये सब होता है, उसको खाने में हल्का चोकर केवल देना है, फीड कोई नहीं देना है, चोकर केवल हल्का देना है बच्चा दी हुई गाय को। और लगभग ऐसा 5 से 10 दिन तक चलाना है। 10 दिन ऐसा अगर चला देते हैं, उसके बाद 11वां दिन से आप उसको लगभग जितना उसको फीड देना है धीरे धीरे फीड का शुरुआत करिए और बढ़ाते जाइए। 2-3 दिन के अंदर उसको जितना फीड देना है दूध के कैपेसिटी के हिसाब से दूध देने के बराबर उसको फीड देना शुरू कर दीजिए। और 21 दिन पूरा होने के बाद उसको कीड़े का दवा देना है। 21 दिन के पहले गाय को कीड़े का दवा नहीं देना है। 21 दिन के बाद 21वां दिन कीड़े का दवा दीजिए सुबह में, और उसको लीवर टॉनिक 5 दिन लगातार चला दीजिए। गाय जितना पीक पे आना होगा आ जाएगी। आप गलती क्या करते हैं, कीड़े का दवा देने के बाद उसको लीवर टॉनिक नहीं चलाते हैं, यही सबसे बड़ा समस्या होता है। लीवर टॉनिक चलाना जरूरी है। और लीवर टॉनिक चला देने के बाद जैसे अभी ये हमारी गाय बच्चा दिया हुआ है, एक का 5 दिन हुआ, एक का 7 दिन हुआ, अभी दोनों एक साथ खा रही है, लेकिन पानी भी खिला रहे हैं, लेकिन देखिए खाना कम खा रही है। ये देखिए केवल चोकर खिला रहा है, हल्का साइलेज दे रहा है, हरा चारा हल्का दे रहा है। तो ये सब चीज से बचने के लिए अभी खाना कम खा रही है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, खाना खाने लगेगी। इसको जब अच्छे से जब 11 दिन बीत जाएगा फिर इसको सब कुछ देने लगेंगे तो खूब बढ़िया से खाने लगेगी। और दोनों ये गाय जो है पूरा जेर बढ़िया से साफ कर दिया था, कोई दिक्कत नहीं है। और जो गाय अपने आप जेर साफ कर दे उसको अपने को दसमूला रिष्ट उसको 2 लीटर पिला देना चाहिए कम से कम, ताकि पूरा बच्चेदानी साफ हो जाए। दसमूला रिष्ट पिला देने के बाद बच्चेदानी साफ हो जाता है। अब दोस्तों इतना चीज बताया, उसके बाद आता है कि ये सब तो दवा की बात हो गई, देसी उपचार क्या है जेर फंस जाए तो। दोस्तों बहुत सारा देसी उपचार है जेर फंस जाता है तो। आप बैगन लाके बाजार से बैगन पका के गुड़ के साथ आधे किलो बैगन आधे किलो गुड़ लगातार 5 दिन सुबह शाम दोनों टाइम चलाइए, जेर कैसा भी अटका हुआ जेर अपने आप बाहर आ जाएगा। उसके बाद आप साबूदाना आधे किलो आधे किलो गुड़ बना के उसको अच्छे से पका के, जैसा आदमी खाता है उस टाइप का पका के लगातार उसको 5 दिन चला दीजिए, जेर बाहर आ जाएगा और आपका दूध भी बढ़ जाएगा। साबूदाना वाला से दो फायदा है। उसके बाद साबूदाना में थोड़ा पैसा लगेगा। तीसरा, आप बिहार से है तो सभी लोग श्रीफल का नाम जानते हैं। श्रीफल, श्रीफल जो आता है ऊपर से कठोर अंदर से बीज गुदा होता है, नारियल नहीं, श्रीफल अलग होता है। जो बेल आता है, बेल बोला जाता है, बेल पत्थर जो आता है, बेल को आग में पका के और उसको खूब बढ़िया से पका के उसका गुद्दा निकाल के बीज उसका निकाल दीजिए, चाहे बीज से है। गुड़ में आधे किलो गुड़ में 2-3 श्रीफल रोज पका के सुबह शाम दीजिए, कैसा भी जेर फंसा हुआ बाहर आ जाएगा। तो ये सब चीजें हैं, 2-4 ऐसा देसी उपचार है बिना पैसे वाला। अब दूध भी बढ़ जाएगा, अब जेर भी बाहर हो जाएगा। लोग डरा देते हैं डॉक्टर की जेर रहेगा तो गाय मर जाएगी, इन्फेक्शन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इन्फेक्शन 7 दिन तक कोई दिक्कत नहीं होता है। अगर ज्यादा समस्या लग रहा है तो हल्का एंटीबायोटिक लगवा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगा। हम लोग का होता है हमेशा हमारे साथ ऐसा, जेर बहुत सारी गाय है, इसमें से 2-4 ऐसी निकल जाती है कि जेर फंस जाता है, तो उसका हम देसी उपचार कर लेते हैं, नहीं तो इनबोलिन आपको दिखाया वो दे लेते हैं।
दोनों तरह से हम लोग काम करते हैं और दोनों का दोनों तीनों सक्सेस है। तो देसी जुगाड़ भी करना चाहिए, देसी उपाय में पैसा नहीं लगता है। एक दो गाय रखने वाले किसान हमारे गांव का इसीलिए सुखी संपन्न है कि वो देसी उपाय से ज्यादातर चलते हैं। चलिए, वीडियो पसंद आया हो तो जरूर आगे शेयर कीजिएगा, किसानों तक बता दीजिएगा, ताकि लोगों को पता चले कि जो चीज है देसी उपाय बहुत सारा है और दिया जा सकता है। चलिए, जय श्री राम, जय श्री राधे, जय गौ माता, जय गोपाल।